So hey guys, welcome back to another new video, my name is Mohit and you are watching Digital Mohit. आज को बड़े काफी important होने वाला है आप सभी के लिए अगर आपका भी Amazon Affiliate account है तो दोनों reason में आपको बताऊंगे कि आपका अगर account अभी अपरू है तो वो कभी भी reject हो सकता है second अगर आपका नया नया account है और वो reject हो गया है तो उसका reason क्या है reject होने का ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ तो वीडियो को पुरा complete देखना, step by step सारी सीज़े बताऊंगा और ज्यादा समय आपका नहीं लेने वाला हूँ वीडियो को पूरा watch करना और side map को कुछ screenshots में दिखाऊंगा जिससे आपकी help होगी जो कि मेरे वीडियो पर काफी comments आये इसके पहले का मैंने Amazon Affiliate related एक complete वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि अगर आपका Amazon Affiliate account reject हो जाता है तो उसमें जो आपका balance है जो आपने कमाया था उसको कैसे निकाल ला है मतलब कैसे आपको pending amount मिलेगा ये steps मैंने पुरा practical तरीके से बताया था और उसमें मैंने कुछ चीज़े ये भी बताया था कि आगर आपका account अपरू हो जाता है या reject हो जाता है उसके क्या reasons है तो stay by step मैं सारी जीज़े आपको बता देता हूँ one by one लेकिन अगर आप मेरी चानल पर नए है तो चैनल को सबसे पहले subscribe कर लिजे और वीडियो को लाइक भी कर दे ताकि आपको आने वली वीडियो की notification सबसे पहले मिलती रहेगी और अगर आपके कुछ भी डाउट होता है Amazon affiliate related तो आप मुझे नीचे comment कर सकते क्योंकि मेरे पार्च आइडी रिजेक्ट होए तो उसके बाद मेरी 6 वाली आइडी रिजेक्ट हो जग्ये और मेरे जितने भी payments आया है Amazon affiliate के वह सारे वीडियो मैंने अपने चैनल पर अपलोड करके रखे अगर आपको देखना है तो description में आपको मेरे पूरे playlist के list मिल जाएंगी तो इस वीडियो में आपको ये बताना चाहते हो कि अगर आपका Amazon affiliate account है या वो reject भी हो गया तो उसके reason क्या है अगर आपका Amazon affiliate अगर अभी अभी आपने बनाया तो और कभी भी reject हो सकता है उसके कारण है उसके reasons है सबसे पहले तो Amazon affiliate ना की वर्ड में लिखना है ना आपको description में लिखना है आपको Amazon logo कहीं पे भी use नए करना है आप को Amazon का लोगो कहीं पे भी use नहीं करना है आपको कहीं पर बी V फेस्बुक पेज अटेच किया है कोई वेबसाइट अटेच किया है या अपने यूटूब चैनल अटेच किया है अपने Amazon Affiliate अकाउंट में उस पे ही आपको शेयर करना है आपको डायरेक्ट 1-2-1 किसी को शेयर नहीं करना है Amazon Affiliate ID इससे आपका invalid क्लिक के कारण भी आपका Amazon Affiliate अकाउंट reject हो सकता है यह तीन बड़े में रिजन है कि आपको Amazon का नाम कहीं पर भी यूज नहीं करना है ना अपने वीडियो में ना टाइटल में ना डिस्क्रिप्शन में ना कहीं पर भी वीडियो में भी नहीं करना है सेकेंड कि Amazon का लोगो ब्रैंडिंग कहीं पर भी आपको यूज नहीं करना है जब Amazon का Affiliate account approval में जाता है तो वो सारी चीज़े चेक होता है और थर्ड चीज मैंने बताया कि यह सब आपको लिंक्स डिरेक्ली 1-2-1 शेर नहीं करना है बस आपको जहां पर अपने चैनल अटैच किया है उसी पर आपको शेर करना है इसमें बहुत सारे doubts थे एक चीज मैं clear बता देता हूँ कि अगर आपका Amazon Affiliate account है तो minimum उसमें 500 subscribers चाहिए यूटूब चैनल पर अगर आपने यूटूब चैनल रखा तो यूटूब चैनल पर minimum 500 subscribers चाहिए और उसको कभी भी आपको hide नहीं करना है आपको subscriber को कभी भी private नहीं उसको आपको publicly ही रखना है यह चीज़ आपको ध्यान रखना है ताकि आपका भी Amazon Affiliate account reject ना हो यह कुछ important four चीज़े मैंने आपको बता ही वह आपको follow करना है अगर आपका नया account है यह आपको reject हो सकता है कभी भी राइट अगर आपका reject हो चुका है तो उसके balance कैसे rate cover करना इ Amazon Affiliate Marketing related तो आप मुझे message कर सकते मेरे Instagram चैनल पर Mr. Digital Mohit पर वहाँ पर मैं सबका reply देता हूँ और आपका भी जरूर दूँगा वीडियो कैसा लगा वीडियो में जरूर आप वीडियो को like कर दे चैनल को subscribe कर दे अगर आपको भी ऐसे interesting वीडियो चाहिए Amazon Affiliate related, YouTube related, Graphic Design related, Digital Marketing related तो आप मेरे चैनल को follow कर सकते है, so guys I hope कि आपको सारा question जितने भी थे आपके वो सारे clear हो चुके होंगे, मिलते हैं अगले वीडियो में, thank you all